नमस्कार मित्रों। मित्रों, दिवाली आ गया और ये वही समय है जब न्यायालय से लेके विधर्मियों को सबसे ज़्यादा टारगेट करने का मौका मिलता है कि जैसे ग्लोबल वार्मिंग और पॉल्यूशन ये हिंदुओं की ही then है क्योंकि दिवाली आ गई। वैसे तो आ, आ, होली और अन्य त्योहारों पर भी टारगेट किए ही जाते हैं, लेकिन दिवाली जो है सबसे ज़्यादा पॉल्यूशन फैलाने की दृष्टि से बात की जाती है। आज हम इस पर बात नहीं करेंगे कि और कौन-कौन से देश दिवाली मना रहे हैं और उनसे तुलना नहीं करेंगे। ये जो कहते हैं कि ये आधुनिक then है, आधुनिक चकाचौंध की देन है, या दूसरों को देखा देखी, न्यू ईयर्स के फेस्टिवल के देखा देखी हम लोग दिवाली मनाने लगे हैं, पटाखेबाजी आतिशबाजी जो है ये आधुनिक नकल की देन है। इसको जो है इसको कैसे सही माना जा सकता है जबकि हमारे पास तीन हज़ार साल का पिछला इतिहास है कि हम लोग पटाखे यूज़ करते रहे, आज के आधुनिक फॉर्म में नहीं लेकिन किसी न किसी रूप में करते रहें। उन सबको, उन फैक्ट्स को हम जो है, चाहे वो औरंगजेब का पीरियड हो, आ, हम्पी के समय वो जो हम्पी विजयनगर साम्राज्य का जिक्र हो, ऐतिहासिक साक्ष्यों के आधार पर हम लोग बात करेंगे। वैसे तो हमारे रामायण महाभारत में भी अग्निबाण का वर्णन है, अग्नि क्रीड़ा अलग अलग समय में देखते हैं, लेकिन अगर प्राचीन देखें तो अर्थशास्त्र जो कौटिल्य का है तेरह तेईस सौ ईस्वी पूर्व लगभग लगभग तो मानना पड़ेगा, तेईस सौ ईस्वी पूर्व। और कौटिल्य के अर्थशास्त्र में कौटिल्य ने जो ये जिसको बारूद कहते हैं वो अग्निचूर्ण जो है, गन पाउडर वगैरह के रूप में अग्निचूर्ण जो है उसका जिक्र किया है कि इसको किस प्रकार से विभिन्न प्रकार से इसका प्रयोग किया जा सकता है। और आगे चल के हम लोग देखते हैं कि चीनी जो कई विद्वानों की पुस्तकों में ऐसा वर्णन आता है कि भारत में सिर्फ सैन्य प्रयोग में ही ये नहीं आते थे, ये रंगीन रोशनी निकालने के लिए समारोहों में, विवाह उत्सव में, विभिन्न उत्सव के प्रसंगों में इसको जो है रंगीन रोशनी निकालने के लिए इसका प्रयोग किया जाता रहा है, ये चीनी विद्वान मानते हैं। और वहीं से कहीं ना कहीं इसकी प्रेरणा लेकर चीनियों ने इस पर बहुत काम किया। और ये सही है कि उसके बाद उन उन्होंने यूरोप, भारत को वो एक्सपोर्ट कर सके व्यापक स्तर पे। सोलहवीं शताब्दी में चीन का दबदबा दिखाई देता है इस क्षेत्र में कि वो धीमी आवाज़ करने वाले पटाखे बनाते हैं, वो जो शावर है, रॉकेट है, इन सब दिशा में वो काम करते हैं, इसमें दो राय नहीं है। लेकिन हमारा वहीं से शुरुआत नहीं है, वहाँ से व्यापकता बढ़ सकती है, लेकिन ये प्रयोग हमारे पहले हो रहे हैं। अब देखिए कि प्रोफेसर गोडे जो हैं, परशुराम, प्रोफेसर परशुराम कृष्ण गोडे जो हैं, वो द उन्होंने एक बुक लिखी है the history of fireworks in India. उसमें वो चौदह सौ तिरालीस ईस्वी में, उससे भी काफ़ी पहले सोलहवीं शताब्दी में मानेंगे ना कि चाइना के द्वारा बहुत विकसित करके यहाँ पे आए, चौदह सौ तिरालीस ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य में देवराव द्वितीय वहाँ के सम्राट जो राजा थे उनके काल काल में आ, सुल्तान आ, शाहरुख जो है वो उसका एक दूत यहाँ पर था और वो दूत जब वर्णन करता है यहाँ का तो कहता है कि रामनवमी के समय में यहाँ जो है पटाखे आतिशबाजी की जाती है। चौदह सौ तिरालीस में वही बात कह रहा है। सोलह सौ पैंसठ में औरंगजेब ने आतिशबाजी पर जो है दिवाली के समय आतिशबाजी पर प्रतिबंध लगाया था, रोक लगाया था और इस आशय के जो पत्र होते हैं वो बीकानेर के संग्रहालय में अभी भी उपलब्ध है। पटाखे जब उसमें प्रचलन में नहीं थे तो रोक कहाँ से लग रही है। इसके बाद डॉक्टर सत्य प्रकाश जो हैं उन्होंने जो है प्राचीन भारत में रसायन, एक्चुअली बारूद और ये सब रसायन ही है, रसायन की सबसे पहली पुस्तक संस्कृत में मिलती है, इसी से पता चलता है कि ये काफ़ी प्राचीन है। तो डॉक्टर सत्य प्रकाश जो है वो वर्णन करते हैं कि उड़ीसा में जो बहुत ही उस समय के चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी के बहुत सशक्त राजा थे, जो चैतन्य महाप्रभु के मित्र भी थे, गजप, गजपति प्रताप रुद्रदेव, उनकी पुस्तक कौतुक चिंतामणि में ये वर्णन है कि उनके दरबार में विभिन्न प्रकार के आतिशबाजी जो है वो की जाती थी, आतिश क्रीड़ा इससे संबंधित जो है, और उसमें बहुत सारे नए नए पटाखों का वर्णन है, अलग अलग नाम है, कुछ क्लिष्ट नाम थे, याद नहीं रह पाया, लेकिन उस पुस्तक में उसका वर्णन है। ऐसे ही आकाश भैरव कल्प ये पुस्तक है, इस पुस्तक में भी वर्णन है कि बांस के पिंजड़ा में, बांस के डब्बे के भीतर से जो है वो रॉकेट की तरह जो है ऊपर कुछ छोड़ा जाता था आकाश में, जो कि ऊपर जाके मोर पंख की तरह या राजाओं को हिलाने वाले जो चंवर की तरह जो है रंग बिरंगा वो उसमें से प्रकाश दिखाई देता था। वो उस समय की भाषा में बात की, आज के समय में जो हम लोग आधुनिक चाहे वो अनार हो या आकाश में डिफरेंट कलर के जो चीज़ें निकालते हैं उससे संबंधित वो बिल्कुल उस मोर पंख से उसकी तुलना कर रहे हैं। उस समय शुक्र नीति में जो है आतिश, इस आतिशबाजी का वर्णन है, हालांकि उसका कार्यकाल निर्धारित नहीं है। तो इतनी प्राचीन हर जगह हम देख रहे हैं कि उतनी चौदह सौ तिरालीस, सोलह सौ पैंसठ, पंद्रहवीं शताब्दी, सोलहवीं शताब्दी के आसपास कश्मीर में, उड़ीसा में, गुजरात में विवाहिक समारोहों में जो है वो रंगीन पटाखों को जो है छोड़ने का इसका जिक्र मिलता है। उन्नीसवीं शताब्दी में दास गुप्ता जो बंगाल के हैं, कलकत्ता में पहला फैक्ट्री लगाते हैं जिसमें वो भी धीमी आवाज़ वाले पटाखे जो है फुलझड़ी, रॉकेट ये सब उससे निकालते हैं। दास गुप्ता जी ने कलकत्ता में जो फैक्ट्री लगाया था वो बाद में चल के तमिलनाडु के शिवकाशी में चला गया और आज शिवकाशी को तो मानते हैं कि भारत के नब्बे प्रतिशत पटाखे जो हैं वो जो है वो उत्पन्न करता है। तमिलनाडु को अग्रगणी राज्य माना जाता है, उसमें भी शिवकाशी को वो जो जगह है। और ये यूरोपियन जो पटाखे आज छोड़ रहे हैं, अगर आधुनिक पटाखों की भी बात करें तो 18वीं शताब्दी में जो शोरा होता है, बारूद का एक फॉर्म, ये एक प्रकार का नमक होता है, इस, इसी से जो है कच्चा रॉ जिसके, जिससे बारूद और पटाखे वगैरह बनाते हैं, सोरा का 90% उत्पादन भारत में होता था और यहाँ से 18वीं शताब्दी की बात, और यहाँ से यूरोप के देशों में इसका एक्सपोर्ट होता था। फिर कैसे कह सकते हैं कि पटाखे जो है आधुनिक हमने यूरोपियन से सीखा या अमेरिका से सीखा, उनके न्यू ईयर फेस्टिवल से सीखा? ये बातें गलत है। हमारे जड़ें बहुत गहरी हैं पटाखों आतिशबाजी की और इससे रोका नहीं जा सकता है, इसे, इसको क्रिटिसाइज़ नहीं किया जा सकता। हम ये कह सकते हैं कि इसको इको फ्रेंडली बनाया जाए, इस प्रकार के पटाखे हों जो पर्यावरण को नुकसान न पहुंचाएं। जैसे कि पहले जोर से पटाखे बजते थे, बाद में इसको चाहे चाइना ने या जो दास गुप्ता जी ने कलकत्ता में बनाए कि धीमी आवाज़ के हो, कि कानों पर असर इसका बुरा ना हो, इस दिशा में काम हो सकता है। लेकिन इसको रोकना, हिंदुओं को टारगेट करना, ये, ये, ये बंद होना चाहिए। और हम गुजारिश क्यों करें बंद होना चाहिए? हम, हमें जब किसी और त्यौहार को रोका नहीं जा रहा है तो फिर हम एक, चाहे न्यायालय हो, देखिए परंपरा, ट्रेडिशन एंड कस्टम को कोर्ट भी डिनाई नहीं कर सकता, चाहे वो मैरिज एक्ट हो, चिल्ड्रन एक्ट हो, कहीं पर भी अगर कोई भी ट्रेडिशन और परंपरा जो है वो नैतिकता के विरुद्ध नहीं है तो वो प्रिवेल करेगी। उसको रोकने का अधिकार, नैतिक अधिकार कोर्ट को भी नहीं है। उस, वो भी वैसे समय में जब वो दूसरे धर्मों के पर्यावरण को नुकसान वाले कृत्य को, धार्मिक कृत्य को जब वो नहीं रोकती है तो उसे क्या अधिकार है कि हिंदुओं के धार्मिक त्यौहार को रोके। इसलिए हम आतिशबाजी करेंगे, जो करना चाहे करें। हाँ, इको फ्रेंडली की दिशा में काम हो, ऐसी फैक्ट्रियाँ बने, ऐसे पटाखे ईजाद किए जाएं जिससे हम इको फ्रेंडली करें। हमें खुद भी पॉल्यूशन हम नहीं चाहते क्योंकि हमारे स्वास्थ्य के लिए खतरा है। लेकिन अगर न्यायालय ने इस तरीके के कृत्य नहीं किए होते 8-10 साल पहले ना, 10-12 साल पहले एक्टिव, तो धीरे-धीरे खुद ही हिंदू चाह रहे थे कि पटाखे जो हैं थोड़े कम हो, लोग खुद से ही ऐसा करने लगे थे। लेकिन न्यायालय के दबाव ने विद्रोही बना दिया, बागी बना दिया हिंदुओं को। इसलिए अब न्यायालय ज़्यादा हस्तक्षेप ना करे, हिंदू स्वतः ही इको फ्रेंडली जो है पटाखे बनाए, इस दिशा में काम करे, सरकार इस दिशा में मदद करे। लेकिन पटाखे छोड़ने से अगर रोकने की कोशिश की जाएगी तो पटाखे और ज़्यादा बजेंगे, इसे रोका नहीं जा सकता है। और इसकी जड़ें आपने देख ली कि कितनी गहरी हैं, और हमने तो कुछ उदाहरण दिए हैं, इस पर तो शोध पत्र एक से एक है। और अच्छा किया कि इन लोगों ने, चाहे प्रोफेसर गोडे हों या डॉक्टर सत्यप्रकाश जी हों, इन लोगों ने अगर ये काम नहीं करके रखे होते तो हम कहाँ से उदाहरण दे पाते। हम सिर्फ अभी कंपेयर करते हैं कि वो भी तो कर रहे हैं, ये भी कर रहे हैं, लेकिन हमारी जड़ें इतनी गहरी समाई हुई है, ये हमारे विद्वानों ने लिख रखा, शोध कर रखा पहले से। हो सकता है उन्हें पता हो कि भविष्य में इस इस तरीके की साजिश हो सकती है जिसका जवाब हिंदुओं के पास होना चाहिए। ठीक है मित्रों, तो दिवाली की शुभकामनाएं, और आप लोग पटाखे जलाइए और एंजॉय कीजिए। वंदे मातरम।